Hello everyone and welcome back to my channel Engage Music Production. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं लाइव इंस्ट्रूमेंट मिक्सिंग के बारे में। बेसिकली यहाँ पे अगर आपने कोई भी लाइव इंस्ट्रूमेंट को रिकॉर्ड करा है, फ्लूट, गिटार, इस टाइप का कोई भी इंस्ट्रूमेंट अगर आपने रिकॉर्ड करा है, देन उसकी प्रोसेसिंग कैसी होनी चाहिए, उसकी मिक्सिंग कैसी होनी चाहिए, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। आज इस वीडियो में हम जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ करने वाले हैं वो है फ्लूट। फ्लूट को कैसे हमने रिकॉर्ड किया है इस पे मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं अपने दूसरे चैनल पे। उस वीडियो का लिंक आपको कार्ट में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हैं। एंड आज वो जो सैंपल है, वो जो फ्लूट हमने रिकॉर्ड करी है, वैसे तो उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे मैंने मिक्स करा है, बट आज यहाँ पे FL Studio में मैं आपको इन डिटेल में बताने वाला हूँ कि एग्जैक्टली क्या-क्या चीज़ें हुई थी, किस टाइप से हमने प्रोसेसिंग करी है। ये जो फ्लूट है वो हमने रिकॉर्ड करी थी क्यूबेस में। आप क्यूबेस में रिकॉर्ड करो, FL Studio में रिकॉर्ड करो, एबल्टन लाइव में रिकॉर्ड करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जस्ट जो आर्टिस्ट मेरे पास आए हुए थे वो क्यूबेस के साथ ज़्यादा कंफर्टेबल थे, सो मैंने क्यूबेस में रिकॉर्ड किया। बट जो प्रोसेसिंग एंड मिक्सिंग थी वो मैंने बाद में करी थी, सो मैंने सोचा मैं क्यों ना वो FL Studio पे करूँ, सो that मैं बाद में एक ट्यूटोरियल भी बना पाऊँ आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो FL Studio, यहाँ पे तीन फाइल्स हैं। बेसिकली जो फर्स्ट फाइल है यहाँ पे ये ओरिजिनल फ्लूट रिकॉर्डेड है, एक बार इसको सुनते हैं। यहाँ पे प्रोसेसिंग मैं इसमें रिमूव कर देता हूँ, सेकंड पे है ये, एंड यहाँ पे आप सेकंड पे देख सकते हो, सेकंड पे कुछ भी नहीं है। सो, इसको एक बारी हम प्ले करके सुनते हैं। अब आप में से काफ़ी सारे लोग सोच रहे हो कि हमने जो फ्लूट रिकॉर्ड करी है उसमें इतनी नॉइस थी, तो यहाँ पे जो हमने फ्लूट रिकॉर्ड करी है उसमें इतनी नॉइस नहीं थी। यहाँ पे मैंने एक लिमिटर यूज़ करा है मास्टर पे, बिकॉज जब हम वीडियो बनाते हैं सो ये जो वॉल्यूम है वो काफ़ी कम हो जाती है, सो उसको बूस्ट करने के लिए यहाँ पे मैंने एक लिमिटर को यूज़ करा है। मास्टर पे चलते हैं एंड यहाँ पे है फैब फिल्टर प्रो एल। आप देख सकते हो यहाँ पे 5.50 डीबी गेन यहाँ पे मैंने ऐड करा है। तो इसको करते हैं हम यहाँ से डिसेबल। अब एक बारी सुनते हैं कि ओरिजिनल जो हमारा फ्लूट था, फ्लूट हमने रिकॉर्ड करी थी, वो कैसी हुई थी। तो जैसा कि अब आप सुन सकते हो यहाँ पे जो आपको सुनाई दे रहा है, सो ये नॉइस रिकॉर्ड हुई थी जब हमने फ्लूट को रिकॉर्ड करा था। देन अब पूरा एक बारी सुन लेते हैं कि कैसी हमें यहाँ पे नॉइस मिली थी एंड ओवरऑल जो फ्लूट है वो मिली थी। यहाँ पे एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा, आप सुन सकते हो बीच में वो थोड़ा सा लिप्स की आवाज़ आ रही है, बिकॉज जो आर्टिस्ट है वो फ्लूट प्लेयर है, सो जब फ्लूट को प्ले करते हैं ना तो वो हल्का सा इस टाइप से आवाज़ आती है, वो हम पोस्ट में उसको कट कर सकते हैं।
तो जैसा कि आप सुन सकते हो फ्लूट जो है उसकी साउंड जो है रॉ साउंड ही काफ़ी अच्छी हमें आ रही है। यहाँ पे मेन जो इशू है वो है यहाँ पे नॉइस का। तो सबसे पहले नॉइस को रिमूव करना होगा। वैसे मैं ऑलरेडी ये काम कर चुका हूँ, बट यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। FL Studio में सबसे इजी है। वैसे ये DAW मेरे को सबसे ज़्यादा बेस्ट इसलिए लगता है नॉइस रिमूवल के लिए, because यहाँ पे आपको जो प्लगइन मिलती है वो काफ़ी यूज़फुल है, उससे आपकी जो नॉइस है वन क्लिक में रिमूव हो जाती है। सो, यहाँ से इसको डबल क्लिक करते हैं, राइट क्लिक, देन उसके बाद यहाँ से हम edit in audio editor, Edison open हो जाएगा। ये रहा एडिसन। अब यहाँ पे नॉइस रिमूव करने के लिए, वैसे तो मैं नॉइस रिमूवल पे भी एक वीडियो बना चुका हूँ, बट वो देखने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ। सो, इसको करते हैं जूम। बेसिकली ये जो हमारा सेक्शन है ये है नॉइस का। एक बार इसको सुनते हैं, प्ले हमें यहाँ से करना है। तो ये है हमारी नॉइस। तो इसको कर लेते हैं कैप्चर। यहाँ पे ब्रश का आपको आइकन दिख रहा है, इस पे आप राइट क्लिक भी कर सकते हो और लेफ्ट क्लिक भी कर सकते हो। राइट क्लिक करोगे तो ये डायरेक्टली कैप्चर हो जाएगा, बट अगर आप लेफ्ट क्लिक करते हो सो यहाँ पे आपके सामने एक विंडो आ जाएगी। देन यहाँ पे आपको एक्वायर नॉइस प्रोफाइल पे करना होगा क्लिक। सो यहाँ पे अब एडिसन ने वो नॉइस को कैप्चर कर लिया है, उसको पता चल गया है कि क्या रिमूव करना है। अब कैसे रिमूव करना है, यहाँ से आप इसको करोगे जूम आउट, आप सिलेक्ट ऑल करोगे, कंट्रोल प्लस ए अपने कीबोर्ड पे, ये पूरा सिलेक्ट हो गया है। देन अगेन आपको क्लिक करना है इस ब्रश के आइकन पे। देन आप देख सकते हो यहाँ पे नॉइस आपको दिख रही है। अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है थ्रेशोल्ड एंड अमाउंट। थ्रेशोल्ड को आप इतना रख सकते हो, डिफ़ॉल्ट रख सकते हो, लेकिन जो अमाउंट है अगर आप उसको ज़्यादा रखते हो इतना, तो आपके जो आपका जो वेव फाइल है, आपकी जो रिकॉर्डेड फाइल है, उसमें कहीं ना कहीं वो आर्टिफैक्ट्स आ जाएंगे, वो अच्छी साउंड नहीं करेगी बिकॉज उसमें से फ्रिक्वेंसीज कुछ रिमूव हो जाएंगी आपकी नॉइस के साथ। अब अगर इसको सुन के देखें तो आपको अपने कीबोर्ड पे अपने स्पेस बार जो की है उसको प्रेस करना है।
सो, आपने हल्का सा सुना, हल्के से वो क्लिक्स आए, वो जो माउथ के लिप्स की आवाज़ थी वो आई है। बट यहाँ पे अमाउंट इसमें बहुत कम रखना है सो that उसकी फ्रिक्वेंसीज की जो फ्रिक्वेंसीज है रिकॉर्डेड फ्लूट की वो ना रिमूव हो जाए। सो, यहाँ पे आप इसको आधे से थोड़ा सा कम रख सकते हो, वैसे ये डिपेंड करता है आपके टेस्ट के ऊपर। अगर आपने ज़्यादा कर दिए रिमूव देन आप उसको फिर से रिकवर कर सकते हो बिकॉज वेव फाइल आपके पास अभी भी होगी। सो, यहाँ से इसको मैं कुछ इस अमाउंट पे रख लेता हूँ एंड उसके बाद मैं करूँगा एक्सेप्ट पे क्लिक। आप यहाँ पे देख सकते हो नॉइस रिमूव हो चुकी है बट स्टार्टिंग में अभी भी है। एक बार यहीं पे सुनते हैं। अब आप यहाँ पे सुन सकते हो नॉइस रिमूव हो चुकी है। लिप्स की जो आवाज़ है वो तो रहेगी बिकॉज वो नॉइस नहीं है, वो एक तरीके की साउंड है। एक बार यहाँ से फ्लूट सुनते हैं, क्या सही सुनाई दे रही है? आपको जो मेन नॉइस सुननी है ना, बिकॉज ये जो टॉपिक है ना नॉइस का मैं इतना आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये बहुत ही छोटा सा एक टॉपिक है कि ऐसे ऐसे करके आप नॉइस को रिमूव कर सकते हो, लेकिन वहीं पे आप लोग गलती करते हो। यहाँ पे जैसे इस फ्लूट में आपको ना स्पेसेस देखनी है। जनरली लोग स्टार्टिंग से देखते हैं, एंड से देखते हैं, लेकिन आपको बीच में स्पेस देखनी है। मैं एक बारी आपको एग्जैक्टली समझाता हूँ। लाइक ये पोर्शन है, यहाँ पे हल्का सा पॉज आया है, तो यहाँ से एक बारी सुनते हैं। जैसे यहाँ पे जो ये पॉज था, यहाँ पे हल्का सा गैप था साउंड का, तो वहाँ पे आपको नॉइस को सुनना है कि वहाँ पे नॉइस आ रही है या नहीं, बिकॉज वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं से एग्जैक्टली आपको पता चलेगा कि आपने जो नॉइस रिमूव करी है वो सही तरीके से करी है या नहीं। तो यहाँ पे नॉइस मेरी रिमूव हो चुकी है, इससे मैं सेटिस्फाइड हूँ। एंड यहाँ पे एक चीज़ और आपको ध्यान में रखनी है, जब नॉइस हमने रिमूव करी है तो फ्लूट की कुछ फ्रिक्वेंसीज रिड्यूस नहीं हो रही हैं, बहुत ही हल्की सी होंगी, बट ऐसा नहीं है कि फ्लूट अजीब सी साउंड कर रही है। यहाँ पे आपकी साउंड जो है, आपका जो लाइव इंस्ट्रूमेंट आपने रिकॉर्ड करा है उसकी साउंड बिल्कुल ही परफेक्ट आनी चाहिए, मतलब जैसी आपने रिकॉर्ड करी थी वैसी आनी चाहिए। सो, यहाँ पे इसके साथ मैं कंफर्टेबल हूँ, ओके हूँ मैं इसके साथ, मुझे सही लग रही है। यहाँ पे मैंने उठाया और इसको यहाँ पे मैंने कर दिया ड्रैग एंड ड्रॉप। इसको करते हैं क्लोज।
मैं यहाँ पे एक ट्रैक ऐड कर लेता हूँ। ये ट्रैक है मेरा, इसको मैं लार्ज करता हूँ। आप देख सकते हो ज़्यादा फ़र्क नहीं आया है। आप बहुत ही आराम से देख सकते हो, मैंने जूम कर दिए हैं दोनों क्लिप्स। यहाँ पे नॉइज़ का सिर्फ डिफरेंस है। अब ये वाली हमारे पास नॉइज़ रिमूव्ड है, तो हम काम करेंगे इस पर। इसको कर देते हैं हम बंद। अब एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा, जब भी आप लोग कुछ इंस्ट्रूमेंट को रिकॉर्ड करके उसको प्रोसेस करते हो ना, जनरली बहुत सारे म्यूज़िक प्रोड्यूसर्स क्या करते हैं, उनके पास इस टाइप के सैम्पल्स तो होते नहीं हैं। आई I mean mean, जो रिकॉर्डेड यहाँ पे सैम्पल्स होते हैं रॉ, वो नहीं होते हैं। आप किसी ना किसी सैम्पल पैक से यूज़ करते हो, लाइक फ्लूट हो गया या गिटार हो गए, आप क्या करते हो उसी को प्रोसेसिंग करते हो। लेकिन आपको याद रखना होगा वो जो सैम्पल्स आपने डाउनलोड करे हैं सैम्पल पैक से, वो पहले से ही प्रोसेस्ड होते हैं। बट हम क्या करते हैं, और कंप्रेसर लगा दिया, उस पर ये लगा दिया, EQ कर दिया, और उसकी साउंड बहुत बार ऐसा होता है कि जो हम चाहते हैं वो नहीं बन पाती है एंड हम सोचते हैं ये काफ़ी अनरियलिस्टिक लग रहा है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपको साउंड को सुनना है, उसके बाद ही प्रोसेसिंग करनी है। लाइक like इस केस में मेरे पास कोई सैम्पल नहीं है, हमने रॉ रिकॉर्ड करी थी। वीडियो वैसे मैं बता चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या है, ये बिल्कुल भी प्रोसेस नहीं है। अब हमें इसको स्क्रैच से, स्क्रैच मतलब स्टार्टिंग से प्रोसेस करना है। लेकिन एक बात का ज़रूर ध्यान रखना, जो फ्लूट प्लेयर है आप एक बारी उसको सुनाओ, क्या वो कंफर्टेबल है उसके साथ जो आपने प्रोसेसिंग करी है। बिकॉज बहुत बारी लोग ऐसा करते हैं, प्रोसेसिंग ज़्यादा अमाउंट में कर देते हैं, उससे टोन ही बेकार हो जाती है। आपको प्रोसेसिंग, आपको मिक्सिंग ऐसी करनी है सो that वो एक नेचुरलिटी उसकी बनी रहे, जिस टाइप से वो साउंड कर रहा था वो उसी टाइप से रहे। हल्के से हार्मोनिक्स ऐड होने चाहिए, सैचुरेशन आप ऐड कर सकते हो, लेकिन ये नहीं है कि आपको एकदम ही उसको बिल्कुल ही बदल देना है, एकदम ही उसमें मिक्सिंग के बाद एक ड्रास्टिक चेंज आ जाए, ऐसा आपको नहीं करना है। तो चलो बातें मैंने बहुत कर ली, अब एक बारी मैं दिखाता हूँ कि एग्जैक्टली कैसे करा है मैंने। तो मेरी जो चेन थी, मेरा जो मिक्सर चैनल था वो था वन, यहाँ पे प्रोसेस्ड फ्लूट। तो अब मैं क्या काम करता हूँ, इसको मैं वन पे ऐड कर देता हूँ। अब एक बारी इसको सुनते हैं। यहाँ पे रॉ बंद कर देते हैं, यहाँ पे रिवर्ब डिले कुछ नहीं है, प्रोसेसिंग अप्लाई है। एक बारी प्रोसेसिंग के साथ सुनते हैं। एंड अगर अब आप सोच रहे हो वो लिप्स की आवाज़ आ रही है तो उसको भी आप कट कर सकते हो। यहाँ से डी क्लिकिंग मोड आप सिलेक्ट कर सकते हो, जेनरिक या फिर स्मूथ। देन उसके बाद यहाँ से मैं इसको कर दूंगा थोड़ा सा छोटा। अब अगर मैं जूम करूँ तो आप देख सकते हो इस टाइप का कट यहाँ पे आ जाएगा, और अगर आप स्मूथ करोगे तो ये कट थोड़ा सा और आपको दिखेगा। सुनते हैं एक बारी।
तो यहाँ पे क्या है, जो हमारी फ्लूट है उसकी साउंड प्रोसेस तो हो गई है, मिक्स हो गई है, लेकिन इतना फ़र्क नहीं पता चल रहा है, बहुत ही स्लाइटली सा पता चल रहा है। अगर आप रॉ सुनोगे एंड ये सुनोगे जो प्रोसेस्ड है, आपको ज़्यादा डिफरेंस नहीं पता चलेगा, हल्का सा पता चलेगा। एक बारी मैं करके आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। ओके, यहाँ पे मैंने ये चैनल बंद कर रखा है, सो इसको ओपन कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़ जो मेरे को यहाँ पे लग रही है वो है नॉइस। जो ऊपर वाली है फ्लूट जो रॉ थी उसमें नॉइस आराम से पता चल रही है। आप हेडफोन्स पे सुनोगे, अच्छे हेडफोन्स पे, सो आपको ज़रूर समझ में आएगा। सो अब मैं एक बारी दिखाता हूँ आपको कि एग्जैक्टली मैंने क्या प्रोसेसिंग करी है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक फ्रूटी पैरामेट्रिक EQ2। आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो मैंने यूज़ करा है, EQ use करा है, इसमें जस्ट हल्की सी लोस कट करी है। एंड मैं आपको अगर दिखाऊं कि एग्जैक्टली लोस क्या कट हुई हैं, सो इसको मैं अपोजिट करके दिखाता हूं। टाइप हाई पास से कर देंगे लो पास। एक बारी सुनते हैं। तो I know आप सुन नहीं सकते अगर आपने हेडफोन्स यूज़ करे हैं तब भी, बट आप देख ज़रूर सकते हो यहाँ पे हल्की सी फ्रिक्वेंसीज हैं जो कहीं ना कहीं अगर आप मिक्स करोगे इस फ्लूट को सो आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पे मैंने हल्का सा इस पर एक लो कट यूज़ करा था। वापस इसको कर देता हूँ मैं हाई कट से लो कट पे। सो यहाँ पे हो चुका है हमारा लो कट। देन उसके बाद यहाँ पे मैंने यूज़ करा है फैब फिल्टर प्रो क्यू थ्री। अब यहाँ पे मैंने क्या करा है, कुछ ना फ्रिक्वेंसीज थी जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो फ्लूट है वो शार्प हो रही थी। एक बारी मैं आपको सुनाता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो वो कुछ फ्रिक्वेंसीज थी वो बहुत ही ज़्यादा हाई जा रही थी। तो यहाँ पे मैंने क्या करा है, इनको कट नहीं करा है, इसको डायनामिक EQ से थोड़ा सा रिड्यूस कर दिया है कि जैसे ही वो थ्रेशोल्ड जो मेरा है उससे थोड़ा सा ऊपर जाएंगी तो वो थोड़ी सी स्लो डाउन हो जाएंगी। यहाँ पे ऐसा मैंने करा है, इसीलिए अगर मैं यहाँ पे सिर्फ कट कर देता, नॉच या फिर बेल कट कर देता, बेल कर्व से कट कर देता, तो यहाँ पे क्या होता, पूरी साउंड पूरी साउंड मेरी कट हो जाती, मतलब वो जो फ्रिक्वेंसी मैंने कट करी होती वो पूरी कट हो जाती। बट डायनामिक EQ के साथ क्या है, जब वो उस थ्रेशोल्ड को जैसे ही ज़्यादा जाएगा थ्रेशोल्ड से, वो उसको कट कर देगा, वो तभी कट करेगा, उससे पहले कट नहीं करेगा। लाइक अगर मैं स्टार्टिंग से सुनाऊं, लाइक like, अभी जो एक पार्ट आया था उसमें यहाँ पे फ्रिक्वेंसी नहीं थी तो उसने कट नहीं करा, हल्की सी थी, ज़्यादा फ्रिक्वेंसीज नहीं थी। तो जितना हो सके अगर आप डायनामिक EQ का यूज़ करते हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डायनामिक EQ मैंने यूज़ करा है। अब मैं एग्जैक्टली सुनाता हूँ कि क्या कट हुई है फ्रिक्वेंसी यहाँ पे। तो जैसा कि आपने सुना, यहाँ पे ये जो फ्रिक्वेंसीज हैं ये रेजोनेटिंग फ्रिक्वेंसीज हैं जो अनवांटेड बेसिकली आप कह सकते हो। लेकिन अगर आप अच्छे से इसको समझो तो अनवांटेड बेसिकली ये नहीं है, ये कहीं ना कहीं आपका जो रिकॉर्डेड फाइल है, जो फ्लूट है आपका सैंपल, उसमें कहीं ना कहीं ये बॉडी देता है, बट एक अमाउंट से जब वो ज़्यादा हो जाता है तो वो सुनने में अच्छा नहीं लगता। सो, उसी को आप डायनामिक EQ की मदद से रिड्यूस कर सकते हो और उसको अच्छा साउंड करवा सकते हो। इसी तरीके से यहाँ पे मैंने सेकंड यहाँ पे एक कट लिया है, एक बारी सुनाता हूँ मैं आपको क्या एग्जैक्टली रिड्यूस हुआ है। तो जैसा कि आप सुन सकते हो रेजोनेटिंग फ्रिक्वेंसी अगेन थी। रेजोनेटिंग फ्रिक्वेंसी को अगर आपको समझना है तो वो जो सीटी वाली आवाज़ होती है ना, आप उस टाइप से समझ सकते हो। देन आगे चलते हैं। इसके अलावा मैंने इसमें हाई कट लो कट कुछ भी नहीं करा है। सैचुरेशन नॉब यहाँ पे मैंने यूज़ करा है सैचुरेशन, बट अगर आप देखोगे सो सैचुरेशन भी बहुत ही स्लाइटली सा यूज़ करा है। एक बार इसको ऑन ऑफ करके देखते हैं क्या फ़र्क पड़ता है इससे। अगर आपने मीटर पे आराम से ध्यान से देखा होगा देन आपको रियलाइज़ होगा कि यहाँ पे जैसे ही मैंने ऑन ऑफ करा है वॉल्यूम में इतना चेंज नहीं आया है, बट अगर आप अच्छे हेडफोन्स पे सुन रहे हो देन डेफिनेटली आपको वो जो हल्का सा इफेक्ट है जो ऐड ऑन हुआ है सैचुरेशन वो आपको ज़रूर सुनाई देगा। अब यहाँ पे अगेन मैं आपको एक और इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा, ऐसा मत सोचना कि सैचुरेशन अगर मैं यूज़ कर रहा हूँ सो मैं बहुत ज़्यादा यूज़ कर लूँ, वो आपकी जो ओवरऑल आपकी टोन है ना उसको डैमेज कर सकती है, उसको ख़राब कर सकती है। देन उसके बाद क्या होगा, जब आप वही प्रोसेस्ड जो आपका सैम्पल है, जो रिकॉर्डेड फाइल है, प्रोसेस्ड रिकॉर्डेड फाइल है, वो अगर आप आर्टिस्ट को सुनाओगे तो उसको कहीं ना कहीं वो अच्छा नहीं लगेगा, बिकॉज वो सैचुरेटेड से ओवर सैचुरेटेड हो जाएगा। तो सैचुरेशन यूज़ करो लेकिन स्लाइटली सी यूज़ करो, जस्ट एक उसको टेस्ट देने के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने यूज़ करा है एक कंप्रेसर। सो कंप्रेसर को मैं ओपन करता हूँ। ये कंप्रेसर है कॉम्प ट्यूब STA आर्टूरिया की तरफ से। सो यहाँ पे इसको मैं थोड़ा सा इनलार्ज कर लेता हूँ।
आर्टूरिया की जितनी भी प्लगइन्स हैं वो मेरे को काफ़ी अच्छी लगती हैं, बिकॉज यहाँ पे जो आप उसका साइज़ है ना उसको चेंज कर सकते हो, जैसे कि अभी मैंने आपको करके दिखाया। सो, यहाँ पे कंप्रेसर, अगेन कंप्रेसर की मैं आपको एक और बात बताऊंगा। मैं यहाँ पे एक और कंप्रेसर ऐड करता हूँ, सेम कंप्रेसर ऐड करता हूँ। जो ऊपर कंप्रेसर है उसको मैं बंद कर देता हूँ एंड इस कंप्रेसर को मैं ऑन करता हूँ। सो, यहाँ पे आ चुका है हमारा कंप्रेसर। अब कंप्रेसर यूज़ करते टाइम बहुत सारे लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं। क्या मैं आपको बताता हूँ, कंप्रेसर यूज़ करना मतलब मिनटों का खेल हो जाएगा आपके लिए, जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे दो नॉब्स का आपको ध्यान रखना है, एक इनपुट या फिर आप थ्रेशोल्ड भी बोल सकते हो। सेकंड आपकी होती है आउटपुट या फिर आप उसको बोल सकते हो आपका गेन नॉब। ये दो जो नॉब्स है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका कंप्रेसर इसी पे रिलाई करता है, प्लस आप क्या करने वाले हो वो भी इसी पे ही डिपेंड करता है। मैं आपको दिखाता हूँ बहुत बार गलती जो लोग करते हैं। यहाँ पे कंप्रेसर ऐड किया तो यहाँ पे है हमारा आउटपुट। जैसा कि मैंने आपको बताया आउटपुट एंड गेन नॉब आप कुछ भी बोल सकते हो। यहाँ पे ये सेट है 48 डीबी पे, प्लस 48 डीबी पे। अब एक काम करते हैं, ये पहले से ही 48 डीबी था, मतलब पूरा ये जो 100% है अपना वो था। अब एक बारी मैं इसको प्ले करता हूँ एंड यहाँ पे जो ये कंप्रेसर है ना इसको ऑन ऑफ करता हूँ। अभी कुछ भी गेन रिडक्शन नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे शायद आपको पता ना चला हो, बट जैसे ही मैंने कंप्रेसर को ऑन करा ना, थोड़ा सा वॉल्यूम बूस्ट हो गया। अब बेसिकली इस कंप्रेसर को कंप्रेस करना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे इसने कंप्रेस नहीं करा, जस्ट एक वॉल्यूम थोड़ा सा बूस्ट कर दिया, स्लाइटली थोड़ा सा बूस्ट कर दिया। अलग अलग प्लगइन्स पे डिपेंड करता है कि वो कितना बूस्ट करती हैं। तो यहाँ पे अगर आप इस तरीके से कंप्रेसर को यूज़ करते हो तो एक तरीके से आपने कंप्रेशन यूज़ ही नहीं करा, आपने जस्ट वॉल्यूम को बूस्ट कर दिया। तो यहाँ पे कंप्रेशन का सही तरीका क्या है, आपको देखना है जो इनपुट या फिर जो आपकी थ्रेशोल्ड वाला नॉब है उसको देखना है, एंड उसके बाद देखना है ये गेन रिडक्शन। मैं यहाँ से इस गेन रिडक्शन, जो मेरा मतलब ये है इनपुट वाली नॉब है, इसको मैं बढ़ाऊंगा और आप धीरे धीरे देखना यहाँ पे गेन रिडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। अभी कुछ नहीं हो रहा होगा।
अब यहाँ पे क्या हुआ, जो हमने इनपुट यहाँ पे हमने करा, थ्रेशोल्ड को बढ़ाया, गेन रिडक्शन अराउंड टेन पहुँच गया था, मतलब माइनस टेन यहाँ पे वो जो है डिक्रीज हो रहा है, टेन डीबी डिक्रीज हो रहा है, माइनस नहीं टेन डीबी वो डिक्रीज हो रहा है, कंप्रेस हो रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या है, ये ना लिंक हुआ पड़ा है, इनपुट एंड आउटपुट दोनों एक दूसरे से लिंक है। अगर मैं थ्रेशोल्ड या फिर इनपुट की नॉब को छेड़ रहा हूँ, so at the same time यहाँ पे आउटपुट भी बढ़ रहा है। तो मैं क्या काम करता हूँ, मैं यहाँ से इसको ज़ीरो करता हूँ, उसके बाद यहाँ से इसको अनलिंक करता हूँ। अब सिर्फ मैं यहाँ से थ्रेशोल्ड को जो है वो बढ़ाऊँगा। सॉरी अगर आपको काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आई हो। यहाँ पे बेसिकली क्या हुआ, ये रेड हो गया था, तो थ्रेशोल्ड जो था वो हमने बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, उससे क्या हुआ, गेन रिडक्शन हुआ। एग्जैक्टली जो गेन रिडक्शन हुआ ना वो है आपका कंप्रेशन। तो जब भी आपको कंप्रेशन यूज़ करना है आपको स्लाइटली सा यूज़ करना है। लाइक अगर मैं इस केस में आपको करके दिखाऊं, बहुत ही थोड़ा सा आप कर सकते हो, दो तीन डीबी तक आराम से आप कर सकते हो। वैसे ये डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप का आपका जो रिकॉर्डेड फाइल है वो है। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ, सो यहाँ पे ज़्यादा डायनामिक रेंज अगर आप देखो तो इतनी ज़्यादा नहीं है, ये एक बहुत ही अच्छा साउंड कर रहा है एंड डायनामिक रेंज ज़्यादा नहीं है, that is ये परफेक्ट अभी ऑलरेडी है। इस पे अगर हम कंप्रेशन अप्लाई करेंगे तो वो उतना यहाँ पे अच्छा आपको इफेक्ट या फिर उतना अच्छा रिजल्ट आपको नहीं देगा। बट यहाँ पे एक थोड़ा सा टच देने के लिए, कंप्रेशन का टच देने के लिए बहुत ही स्लाइटली मैंने कंप्रेशन को यहाँ पे यूज़ किया है। मैं एक बार आपको थोड़ा सा यहीं पे करके दिखाता हूँ। अब यहाँ पे मेरे को इतना स्लाइटली सा, मेरे ख्याल से वन डीबी के अराउंड, वन से टू डीबी के अराउंड यहाँ पे गेन रिडक्शन हो रहा है, विच इज़ परफेक्ट. मुझे इतना ही चाहिए था, बिल्कुल एक हल्का सा बस उसको टोन देनी है। लेकिन अब क्या है, एट द सेम टाइम यहाँ पे जो मेरी वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। वो क्यों बढ़ी है? बिकॉज यहाँ से आउटपुट वाली जो नॉब थी वो पूरी हंड्रेड परसेंट पे थी, which is forty eight D B plus forty eight D B उसने गेन लेवल्स कर दिए हैं। तो अब मैं क्या करूँगा, गेन लेवल को एक मेंटेन करने के लिए, विच इज़ मेरा था ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व के बीच में, माइनस ट्वेल्व माइनस नाइन के बीच में, तो अब मैं इस वाली नॉब को, जो आउटपुट वाली नॉब है, जो गेन नॉब है, उसको मैं करूँगा कम।
तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने इसको करा है कंप्रेस। अभी मैं आपको दिखाता हूँ जो मैंने कंप्रेशन अप्लाई करा है। यहाँ पे मैंने क्या करा है, बहुत ही स्लाइटली सा कंप्रेस किया है। मेन जब आप कंप्रेशन अप्लाई करोगे ना तो आपको गेन रिडक्शन देखना है कि गेन रिडक्शन कितना हो रहा है। अगर वो बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आपको समझ लेना है कि आप गलती कर रहे हो। एंड वो यहाँ पे रेड भी दिखा रहा था, अभी आपने देखा होगा। अगर आप सोच रहे हो कि आवाज़ फट रही है तो उसको तो आप कंट्रोल कर सकते हो गेन नॉब से जो आउटपुट है, बट यहाँ पे आपको ऐसा नहीं करना है because compressor को भी यूज़ करने का एक तरीका होता है, जो कि I hope अब आपको क्लियर हो गया होगा। लेकिन अगर अभी भी कोई डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन खुला है, प्लीज़ आप मेरे को मेरे से पूछ सकते हो, मैं वीडियो बना दूंगा। सो, यहाँ पे मैं अब आपको दिखाता हूँ कि एग्जैक्टली मैंने क्या किया था। इसको कर देता हूँ डिलीट। यहाँ पे ये आ गया है मेरा कंप्रेसर, आप देख सकते हो हल्का सा कंप्रेस किया है एंड यहाँ पे हल्की सी आउटपुट जो है थोड़ा सा कम किया है। एक बारी प्ले करते हैं। ये अभी कर दिया था मैंने बाईपास, मैं आपको ऑन ऑफ करके दिखाता हूँ। एक वो बहुत ही स्लाइटली, बहुत ही स्लाइटली सा एक टच दिया है, एक बारी आप सुनो। तो अगर आपके पास अच्छे हेडफोन्स हैं तो आपको समझ में आया होगा, हल्की सी आवाज़ जो है ना वो थोड़ी सी, बहुत ही स्लाइटली सी हैवी हो गई है, एक टेक्सचर ऐड कर दिया है कंप्रेसर ने। बट अगर आप देखोगे कि यहाँ पे जो लेवल्स थे वो हमारे बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेवल्स मेंटेन है लेकिन साउंड में डिफरेंस आ गया है, थोड़ी सी एनर्जेटिक, थोड़ी सी हैवी साउंड हो गई है। हैवी का मतलब ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा बूस्ट कुछ आ गया, बहुत ही स्लाइटली सा एक वो वहाँ पे कैरेक्टर ऐड हुआ है। नेक्स्ट अब मैं आपको दिखाऊं, सो यहाँ पे मैंने ऐड करा है एक एस वन इमेजर। बहुत छोटा सा प्लगइन आपको दिख रहा होगा, मैं जूम कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने बहुत स्लाइटली सा इसको थोड़ा सा स्प्रेड करा है, बहुत ही स्लाइटली सा, जस्ट एक हल्का सा टच देने के लिए। वैसे अगर आप करते हो मोनो रिकॉर्डेड फाइल पे तो इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट फिर भी एक हल्का सा टच देने के लिए मैंने इसको स्टीरियो कर दिया है, सो that अगर आप इसको सोलो में सुनोगे तो थोड़ा सा अच्छा लगे। इसको करते हैं ऑफ। Then उसके बाद यहाँ पे मैंने दो फ्रूटी सेंड ऐड करे हैं। बेसिकली इस पे मैं वीडियो बना चुका हूँ फ्रूटी सेंड से आप कैसे अच्छे तरीके से पैरेलल प्रोसेसिंग कर सकते हो, एडवांस पैरेलल प्रोसेसिंग। उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में और कार्ट में मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हो। सो यहाँ पे मैंने दो फ्रूटी सेंड लिए हैं। Then यहाँ से मैंने सिग्नल को भेजा है reverb channel number three and channel number four पे। रिवर्ब एक बारी मैं आपको ऑन करके सुनाता हूँ। रिवर्ब जो मैंने यूज़ करा है वो है वैलहैला विंटेज वर्ब। एक बारी सुनते हैं।
बेसिकली यहाँ जो ये मैंने रिवर्ब यूज़ करा है ना, ये मेरी प्रोसेसिंग थी, मेरे को ऐसा टच अच्छा लग रहा था। बट जब मैंने ये प्रोसेस्ड फाइल अक्षत को भेजी जिन्होंने फ्लूट प्ले करा है, तो उनको रिवर्ब अच्छा नहीं लगा। उन्होंने कहा रिवर्ब बहुत ज़्यादा हो रहा है। एंड अगर आप यहाँ पे देखो तो रिवर्ब का सिग्नल काफ़ी ज़्यादा कम है, बट उनको रिवर्ब नहीं अच्छा लग रहा था। देन यहाँ पे मैंने यूज़ करा डिले। सो अब मैं आपको डिले सुनाता हूँ। रिवर्ब को ऑफ कर देते हैं, डिले सुनते हैं। डिले मैंने यूज़ करा है यहाँ पे स्टॉक प्लगइन जो कि है फ्रूटी डिले थ्री। सुनते हैं एक बारी क्या फ़र्क पड़ता है। आप सुन सकते हो यहाँ पे हल्का सा वो डिले आ रहा है जो कि सुनने में काफ़ी अच्छा लग रहा है एंड वो जो स्पेसेस है ना वो उसको भर रहा है। आप में से काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ पे साइड चेन नहीं करा है, तो साइड चेन मैंने इसलिए नहीं करा है बिकॉज ये एक अभी सोलो फाइल है। अगर यहाँ पे हम कोई इसमें ट्रैक बनाते हैं और भी एलिमेंट्स लेते हैं, ड्रम्स आते हैं, सिंथ आते हैं या फिर कुछ इस टाइप के और यहाँ पे गिटार्स कुछ और इंस्ट्रूमेंट आते हैं, देन हमें यहाँ पे इसको साइड चेन करना पड़ेगा बिकॉज वो कहीं ना कहीं वोकल वोकल कह रहा हूँ, थोड़ा सा जो आपका रिकॉर्डेड फ्लूट है उसके साथ ना क्लैश करे, बट हो सकता है दूसरे जो एलिमेंट्स हैं उसके साथ क्लैश कर जाए। तो इसीलिए यहाँ पे अभी ये सोलो है, तो यहाँ पे मैंने किसी भी टाइप की साइड चेन नहीं करी है डिले सिग्नल पे। यहाँ पे डिले बिल्कुल मैंने सेटिंग्स नॉर्मल रखी हैं। यहाँ पे जो टाइम है वो आप देख सकते हो वन बाय फोर का मैंने रखा है आपके सामने, एंड बाकी किसी भी सेटिंग्स को मैंने यहाँ पे नहीं छेड़ा है, सिर्फ इस ड्राई वाली नॉब के ड्राई नॉब को कर दिया मैंने ऑल द वे ज़ीरो. देन उसके बाद मैंने जो सिग्नल है उसको कंट्रोल करा है यहाँ पे चैनल फेडर से। अगेन एक बारी मैं आपको सुनाता हूँ क्या फ़र्क पड़ता है। तो यहाँ पे जो डिले का सिग्नल है वो कुछ इस टाइप का है एंड ये सूट कर रहा था, ये सुनने में अच्छा लग रहा था बिकॉज मैंने प्रोसेसिंग के बाद फ्लूट प्लेयर को ही सुनाया था। तो यहाँ पे इतना परफेक्ट है। ये वैसे डिपेंड करेगा आपके एंड फ्लूट प्लेयर के ऊपर कितना अमाउंट आपको रखना है। देन एक काम मैंने और करा है लास्ट में, यहाँ पे मैंने यूज़ करा है एक फ्रूटी पैरामेट्रिक ई क्यू टू। यहाँ पे जो ये जो मैंने यूज़ करा है ना, इस पे जो डिले सिग्नल है सिर्फ उसका मैंने लोज और थोड़ी सी हाइस कट कर दी है सो दैट जो फ्लूट का सिग्नल है उसके साथ ज़्यादा क्लैश ना हो।
तो अब यहाँ पे अभी आपने जितनी भी यहाँ पे ये साउंड सुनी है, सो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था मैंने 5.50 डीबी ऐड करा था मास्टर पे, तो वो अभी मैंने थोड़ा सा ऐड कर दिया था बिकॉज जब आप वीडियो देखते हो तो उतने अच्छे तरीके से आपको समझ में नहीं आएगा। बट यहाँ पे अगर मैं अभी दिखाऊं तो अभी यहाँ पे ये ऑफ है। एक बारी मैं आपको सुनाता हूँ, देन उसके बाद यहाँ पे मैं वॉल्यूम बूस्ट करके आपको दिखाता हूँ कि कितना फ़र्क आया है, हम लेवल को कहाँ से कहाँ लेके गए हैं। तो यहाँ पे जो हमारा सिग्नल है वो माइनस नाइन से माइनस ट्वेल्व के बीच में है। बट अगर अब मैं इसको ऑन करता हूँ, इसमें ऐड करता हूँ 5.5 डीबी का गेन, सुनते हैं कितना लेवल्स जाते हैं एंड देखते भी हैं एग्जैक्टली कितने लेवल्स यहाँ पे रहेंगे। तो जैसा कि आप सुन सकते हो माइनस सिक्स डी बी तक हमारे जो सिग्नल है, सिग्नल यहाँ पे लेवल है वो पहुंच चुका है एंड फ्लूट सुनने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। हल्का सा एक चीज़ मेरे को यहाँ पे लग रहा है, जो डिले का सिग्नल है, डिले का वॉल्यूम है, वो थोड़ा सा अब मेरे को ज़्यादा लग रहा है, शायद मैंने हेडफोन्स चेंज करे हैं इसलिए। सो अब मैं थोड़ा सा इसको डाउन कर देता हूँ, फिर सुन के देखते हैं। तो अब डिले का सिग्नल मुझे परफेक्ट लग रहा है। अब लास्ट एंड फाइनल टाइम मैं आपको सुनाता हूँ प्रोसेस्ड में, एंड यहाँ पे ये जो फ्लूट का सैंपल है जो रॉ था उसमें क्या डिफरेंस आया है। तो जैसा कि आपने सुना, जो रॉ थी उसमें रूम एक तरीके से आप बोल सकते हो जो एयर आ रही थी उसमें नॉइस थी, जो हम रिमूव कर चुके हैं free plugin, stock plugin FL studio में। ऑडियो एडिटर जो इसका है फ्रूटी एडिसन। मैं अगेन आपको याद दिलाना चाहूँगा, जब भी आप किसी भी इंस्ट्रूमेंट को, जब आपने लाइव वो इंस्ट्रूमेंट रिकॉर्ड करा है, जब आप उसको प्रोसेस करो, जब आप उसको मिक्स करो, देन आपको प्लीज़ प्रोसेसिंग के बाद आपको सुनाना है, आपको चेक करवाना है आर्टिस्ट से जिसने वो इंस्ट्रूमेंट को प्ले किया था, बिकॉज उसको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ होगी उस इंस्ट्रूमेंट की साउंड के बारे में।
सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपको कभी भी चीज़ें ओवर नहीं करनी है, बिकॉज काफ़ी बार आप सोचते हो कि अगर मैं ज़्यादा कंप्रेशन अप्लाई करूँगा, ज़्यादा सैचुरेशन अप्लाई करूँगा तो मेरा जो ट्रैक है वो अच्छा साउंड करेगा, मेरा जो इंस्ट्रूमेंट है वो अच्छा साउंड करेगा। नहीं, वही एक गलत चीज़ है जो कि आपको सुधारनी है। उसी एक वजह से आपके जो ट्रैक्स हैं वो अच्छे साउंड नहीं करते हैं। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। I know मेरे जो वीडियोस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेशन के होते हैं, काफ़ी लंबे होते हैं, बट पर्सनली मेरा मानना ये है अगर आप किसी चीज़ को सीख रहे हो तो आपको अच्छे से आराम से सीखना चाहिए। टाइम पास तीन चार मिनट या फिर पाँच छः मिनट में नहीं करना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, एंड मैं मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।